हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनिल और आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वॉल को डेकोरेट कैसे करते हैं, उसके ऊपर डिजाइनिंग कैसे बनाते हैं। तो ये मैंने वॉल के ऊपर एक डिजाइन बनाया हुआ है, हार्ट का डिजाइन है ये, और इसमें हमने कोई महंगा पेंट प्रयोग नहीं किया है, इसमें सस्ता पेंट ही प्रयोग किया है। और इसमें जो प्रयोग किया है हमने वो ये है एस एक्सटीरियर इमल्सन है। ये ये अंदर या बाहर कहीं भी लगाया जा सकता है। और इस कलर का नंबर है सेवन वन सिक्स फाइव। आप कलर कोई भी यूज कर सकते हैं, आप पेंट कोई भी यूज कर सकते हैं डिस्टेम्पर को छोड़ के। और इसको पतला करने के लिए इसमें दो सौ ग्राम तक पानी मिक्स करना पड़ता है। और इसको पतला करने के बाद में ट्रे में निकाल लेंगे और रोलर या ब्रश से जैसे भी मर्जी हो आपकी वॉल के ऊपर लगाना है। इसके हमें दो या तीन कोट अप्लाई करने हैं वॉल के ऊपर, और इस तरह से लगाना है इसके ऊपर। इसके ऊपर प्राइमर लगा हुआ है पहले से ही वॉल के ऊपर। ये वॉल का लेवल ठीक नहीं है, इस करके वो रोलर सही नहीं चल रहा है। अगर आपकी वॉल का लेवल ठीक होगा तो रोलर भी सही चलेगा। और इस तरह से सिंगल कोट अप्लाई कर देंगे पूरी वॉल के ऊपर। और फिर इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे थोड़ी देर। उसके बाद में इसके ऊपर सेकेंड कोट अप्लाई करेंगे। और ये सूख चुका है पूरा। अब इसके ऊपर तीन सौ बीस नंबर या एक सौ बीस नंबर का कागज़ वाला हल्का फुल्का रेगमाल लगा लेंगे, ताकि वॉल के ऊपर जो दाने दोने हैं वो कट जाए। और उसके बाद में सेकेंड कोट अप्लाई करना है हमें। और ये पेंट पड़ा था हमें दो सौ अस्सी रुपये का एक लीटर कलर मिक्स करके। आपके एरिया के हिसाब से रेट कम ज़्यादा हो सकता है। और इस तरह से सेकेंड कोट अप्लाई करना है इसके ऊपर। सेकेंड कोट मारने के बाद में भी अगर नहीं आता है तो आप इसके ऊपर तीसरा कोट भी लगा सकते हैं। और ये हो चुका है इसके ऊपर कोट। अब इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे थोड़ी देर। उसके बाद में हमें डिजाइनिंग करना है इसके ऊपर। ये मैंने बनाया हुआ है कुछ डिजाइन, हार्ट का डिजाइन है ये। इसका जो फर्मा है वो मैंने गत्ते से काट के बनाया हुआ है।
इस तरह से इसको वॉल के ऊपर रखना है और कंप्रेसर से गन से इसके ऊपर मारना है चारों साइड में। ये गत्ते का बना हुआ है। आप इसमें चाहे तो स्प्रे can का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन स्प्रे can थोड़ी सी महंगी पड़ती है। अगर आप स्प्रे can का प्रयोग करेंगे तो इसमें लगभग दो या तीन बोतल लग जाएंगी आराम से। और अगर गन से आप करेंगे तो इसमें लगभग दो सौ ग्राम पेंट ही लगना है। इसमें पेंट हमने डीको पेंट का प्रयोग किया हुआ है, लगभग दो सौ ग्राम पेंट ही लगा है मेरा पूरी वाल के ऊपर। ये वाल सौ फुट की है और इसमें एक लीटर पेंट और दो सौ ग्राम डीको पेंट लगा हुआ है। और किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो मुझे आप कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। और आप चाहें तो मुझे कॉल भी कर सकते हैं, मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए, ताकि मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले अपने मोबाइल पर मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।